इसके अंदोर में सड़क हाथ से लगातार सामने आ रहें कि ऐसा ही मामला M.G. रोड थाना शेत्र से सामने आ जाएक कार चौलक ने 8-9 वहानों को टक्कर मार दी वहीं इस घटना में दो लोग घायल हो गया है वहीं वहां मौजूद लोगों ने कार में जम कर तोड़ फोड भी की तो महीं आपको बता दें पूरा मामला अंदोर के M.G. रोड थाना शेत्र के जेल रोड का है जाएक कार सवार तेजगती से आया उसने 8-9 वहानों को जोड़दा टक्कर मार दी जैसे कुछ लोग घायल हो गए कार चौलक मौके से फरार हो गया जुसके बाद वहां मौजूद लोगों ने कार में जम कर तोड़ फोड की जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है तो M.G. रोड पुलिस अधिकारी ने शनिवार देर राद बताया कि घटना सामने आई थी पु पुलिस ने मामला दर्च कर आरूपी कार चौलक की तलाश शुरू कर दी है। जेल रोड से एक मेगनेट बलेक तलाट की बहुत फास शुरूम में आते हुए दो वेक्ती बेटे हुए तो जिसमें उन्होंने पांट साथ गाड़ियों में ठक्कर मारी जेल रोड नॉवल्यल्टी मार्केट के आसपास और उसमें मेरा भाई था वेजी सवार उसको छोट जाते हैं तो पता चल जाएगा डिंग करे हुए दो लोग थे और जिनका मुवाइल जब्त करा दिया हमने थाने पर मुवाइल गिर गया था उनकी देख से तो थाने पर नई उसका होट कटाया थोड़ा सा और नॉर्मल छोट है यह तो वो प्राइवेट होस्पिटल से करा मार के सामने हम तत्काल वहां पोचे वहां काफी भीड़ भाड थी और एक कार नंबर था एमपी जेट भी 6939 का चालक था जो मोके से भाग जया था और कम से वहां आट नो गाड़े एक्सिडेन किया था वह उसमें इसमें वेद्यान सवार करके थे और एक लड़की भी थी सब्सक्राइब कर लिए और हम उनके कमल सिंग करके जो फर्याजी आए थे थाने पे उनकी तरह समने एफाय दर्द कर ली और गार चालक का तलास कर रहे हैं लेकिन वो मोके से भाग गया है वह और इतने लोग गायल के इसके अंदर गायल करीब दो ही तो गायल हुए लेकिन गाड़ी कम से नो मोटर साइकल में नुक्सान हुआ है जो रहागिर वगरा उनी गाड़ी में भी कुछ गुस्सा में आके गाड़ी में तोड़ पोड़ करी है आपका परीजिए देजिए मेरा नाम लाल सिंग जामद एसा थाना एंजिरोड लो ताजा खबरों के लिए सब नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को दबाएं